हेलो नमस्कार किसान भाइयों। जिन किसान भाइयों ने धान की रोपाई सही समय पर कर दिया था, उन सभी किसान भाइयों की धान की फसल में अब बालियां निकल चुकी हैं। कुछ ही किसान भाई हमारे ऐसे हैं जिन्होंने लेट रोपाई करी थी, उनकी भी धान में अब जल्द ही बालियां निकलना शुरू होने वाली हैं। और जब धान में बालियां निकल जाती हैं किसान भाइयों, तो इस समय हमें ऐसे कौन से कार्यों को, कौन से खादों का प्रयोग करना चाहिए जिससे हमारी धान की एक भी बाली खाली न रहे, सभी बालियों में संपूर्ण दाने का भराव हो सके। आज इसी के बारे में हम बताने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे उपायों के बारे में बताएंगे जिनको यदि आप सही समय पर करते हैं तो आपके एक भी बाली खाली नहीं रहेगी, सभी बालियों में अच्छे से भरपूर मात्रा में दाने का भराव होगा, दाने चमकदार और वजनदार होंगे। तो किसान भाइयों, चैनल पर यदि पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। किसान भाइयों, आपने कुछ किसान भाइयों के खेत को देखे होंगे जिनकी धान की फसल में कुछ बालियां खाली रह जाती हैं। अब बालियां खाली रहना किसान भाइयों कोई बीमारी या रोग नहीं है। बाली खाली रहने के किसान भाइयों बहुत सारे कारण हो सकते हैं, आइए इसके बारे में जानते हैं। जिसमें सबसे पहला कारण है किसान साथियों अधिक तापमान। जब तापमान किसान भाइयों अधिक होता है तब भी बालियां खाली रह जाती हैं। दूसरा है कम बारिश। अगर खेत में पर्याप्त मात्रा में बालियां निकलते समय नमी नहीं रहती है तब भी किसान भाइयों बालियां खाली रह सकती हैं। और तीसरा कारण है परागण का मर जाना। जब परागण की प्रक्रिया अच्छे से नहीं होती है किसान भाइयों तब भी हमारी धान की बालियां खाली हो जाती हैं। और सबसे अंत में जो सबसे बड़ा कारण है किसान भाइयों वह है पोटास की कमी। पोटास की कमी से किसान भाइयों हमारी अक्सर ही धान की जो बालियां हैं वह खाली रह जाती हैं। अब आइए जानते हैं कि इस समय हम कौन से उपाय कर सकते हैं जिससे हमारी बालियों में संपूर्ण दाने का भराव हो सके। नंबर वन पर किसान भाइयों आपको इस समय पर अपने खेत में पर्याप्त मात्रा में नमी बनाकर रखना है, क्योंकि किसान भाइयों जब धान में बालियां निकल रही होती हैं या फिर बालियां निकल चुकी होती हैं सौ प्रतिशत, तब भी हमारे धान के पौधे को कुछ कुछ मात्रा में नमी की आवश्यकता होती है। तभी किसान भाइयों बालियों का साइज अच्छे से बढ़ेगा और बालियों में भरपूर मात्रा में दाने भरेंगे। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, सिंचाई बंद नहीं करनी है, हल्की हल्की सिंचाई किसान भाइयों बालियां निकलने के बाद भी आपको करते रहना है। अब इस समय पर किसान भाइयों बालियों में सभी दाने भरें और दाने मोटे, चमकदार और वजनदार हों। इसके लिए किसान भाइयों आपको एक उर्वरक का प्रयोग करना है, इसका नाम है पोटास। अब इसमें भी किसान भाइयों कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अगर आपने धान रोपाई के पंद्रह बीस दिन के बाद में एम ओ पी पोटास साठ प्रतिशत जो आता है उसका प्रयोग किया था, तो इस समय किसान भाइयों आपको अधिक मात्रा में पोटास डालने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन यदि उस समय आपने पोटास का प्रयोग नहीं किया था तो इस समय आप दानेदार पोटास का भी प्रयोग कर सकते हैं। लगभग 20 से 25 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से। और यदि किसान भाइयों आप स्प्रे के माध्यम से डालना चाहते हैं तो आप इस समय जीरो जीरो पचास का प्रयोग कर सकते हैं। यह रिजल्ट में सबसे शानदार है, कम समय में सबसे बढ़िया रिजल्ट आपको यह दे सकता है। अब जीरो जीरो पचास में किसान भाइयों सिर्फ जीरो प्रतिशत नाइट्रोजन, जीरो प्रतिशत फास्फोरस और पचास प्रतिशत पोटेशियम पाया जाता है, जिसकी आवश्यकता बालियां निकलने के बाद में दाना भराव के लिए हमारे धान के पौधे को सबसे ज़्यादा होती है। अब इसका यदि आप प्रयोग कर देंगे किसान भाइयों तो आपके पौधे में जो बालियां हैं वह स्वस्थ होंगी, बालियां गुच्छेदार और लंबी होंगी, बालियों में दाने का संपूर्ण मात्रा में भराव होगा। जो दाने भरेंगे किसान भाइयों वह मोटे, लंबे, ठोस और वजनदार होंगे, जिससे आपको अच्छी पैदावार मिलेगी। और इसके साथ ही हमारी जो धान का पौधा है उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, जिससे रोग बीमारी का अटैक भी हमारा पौधा झेल सकता है। तना मजबूत होगा, जिससे भविष्य में जब तेज हवाएं चलेंगी तो हमारी जो धान की फसल है वह काफ़ी कम मात्रा में गिरेगी। तो किसान भाइयों, अगर आप भी अपनी धान की बालियों में संपूर्ण दाने का भराव करना चाहते हैं तो इन कार्यों को करके आप कर सकते हैं। किसान भाइयों, यह थी छोटी सी जानकारी। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को हमारे ज़रूर सब्सक्राइब करें।